वर्ल्ड में जितने अच्छे बैट्समैन हैं, सभी backfoot के बहुत स्ट्रांग बैट्समैन हैं। वो इसलिए कि उनको backfoot पे टाइम पूरा मिल जाता है, बॉल की मूवमेंट को, बाउंस को कवर करके बॉल को गैप में डालने का उनको बड़ा अच्छा मौका मिल जाता है पीछे जाके। आज हम उसी शॉट को कवर करने जा रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं रमेश चोपड़ा आप सबका अपने YouTube चैनल पे एक बार फिर वेलकम करता हूं। आज हम करने जा रहे हैं backfoot का पंच, backfoot की ड्राइव्स। ये shot short of good length ball को ऑफ स्टंप पे और थोड़ा ऑफ स्टंप के बाहर जो होती है उसको खेला जाता है। और जब बैट्समैन अच्छा सेट हो जाए तो वो स्टंप्स के बीच की जो बॉल होती हैं उनको भी सामने शॉट खेल सकता है। देखिए, backfoot का शॉट, इसकी जो बेसिक मूवमेंट है वो है backfoot, पीछे जाती है बॉडी, बट जो स्ट्रोक की मूवमेंट है वो सामने होती है, इसलिए इसको थोड़ा सा कंट्रोल करने की बहुत ज़रूरत होती है। उसमें आपके backfoot की मूवमेंट बैक एंड अक्रॉस इस हिसाब से होनी चाहिए कि आपका बॉडी वेट backfoot की बॉल पे आए और आपको स्ट्रांग बेस मिल जाए। स्ट्रांग बेस इसलिए चाहिए आपको कि उसी बेस से आपकी जो अपर बॉडी है वो स्ट्रोक के अंदर पावर डालती है, इसलिए आपको स्ट्रॉन्ग बेस की इसमें बहुत सख्त ज़रूरत है। जब आपका backfoot मूव कर रहा है वो इस हिसाब से बैक एंड अक्रॉस मूव करना चाहिए कि आपका हेड बॉल की लाइन के ऑफ साइड में ना जाए। अगर आपका हेड बॉल की लाइन के ऑफ साइड में चला जाएगा तो आप जहां शॉट को खेलना चाहते हैं वहां नहीं खेल पाएंगे, या तो आपका कॉन्टैक्ट ही नहीं होगा, और अगर कॉन्टैक्ट होगा तो बॉल अप चली जाती है क्योंकि आपकी बॉडी ऑफ बैलेंस हो जाती है। हमारा हेड जो है ये बॉडी का सबसे हैवी पार्ट है, इसलिए इसको आपको संभाल के रखना है। आपको इस हिसाब से मूव करना है कि आपका हेड ऑन कमिंग बॉल की लाइन के एकदम पीछे आ जाए। जब हेड आपका बॉल की लाइन के पीछे आएगा तो आप बॉल की स्पीड को, बॉल की बाउंस को, बॉल की मूवमेंट को गेस कर जाएंगे, पकड़ जाएंगे, जज कर जाएंगे और यहां आपको backfoot का शॉट खेलने में बहुत आसानी हो जाएगी। जब आप अपने स्टांस में होती हैं, यहां पे आपकी बॉडी साइड ऑन पोजीशन में होती है, और जब आप शॉट खेल रहे होते हैं backfoot का, यहां भी बॉडी आपकी साइड ऑन पोजीशन में, जहां आपका शॉट की डायरेक्शन है उस तरफ होनी चाहिए। आपका फ्रंट फुट भी backfoot की डायरेक्शन में पीछे आएगा, वो इसलिए कि आपकी बॉडी को ये बैलेंस में रख सके। इस पोजीशन में आप देखेंगे कि आपकी जो चेस्ट है ये पॉइंट की तरफ जा रही है। जब आपकी backfoot की टो और चेस्ट पॉइंट की तरफ जाएगी तो ये आपकी बॉडी को साइड ऑन पोजीशन में लेके रखेगी, जो कि हमारे इस शॉट के लिए बहुत ही ज़रूरी है। फ्रंट शोल्डर, फ्रंट साइड और फ्रंट लेग, ये जहां आपका शॉट है उस तरफ होनी चाहिए। backfoot की पोजीशन ऐसे बनेगी कि आपकी बॉडी बॉल की लाइन के थोड़ा सा इनसाइड रहे।
इस शॉट के लिए बैक लिफ्ट हाई है। जब बैट आपका हाईएस्ट पॉइंट पे जा रहा है बैक लिफ्ट के लिए, उस वक्त आपको ध्यान रखना है कि आपका front shoulder down and back जाएगा। और जब ये बैट आपका डाउन स्विंग में शॉट के लिए आ रहा है, उस वक्त आपका front shoulder forward and up position में जाएगा। ऐसे में आपको बैट की स्पीड काफ़ी अच्छी मिलेगी। आपको ध्यान रखना है कि आपकी बैक एल्बो बॉडी के साथ टक रहेगी और फ्रंट एल्बो बॉडी के पास से आएगी। यहाँ पे आपका बैट आपके बैक पैड के साथ ब्रश करके भी आ सकता है, इतना बॉडी के पास आएगा। और यही बैट जब जाएगा तो ये बॉल की लाइन में और स्ट्रोक की डायरेक्शन में इसका फेस रहेगा। पर आपको ध्यान रखना है कि आपकी फ्रंट एल्बो ये बेंड रहे। जब ये बेंड रहेगी तो आपके बैट का हैंडल आगे रहेगा, ब्लेड पीछे रहेगा। ऐसे में आपका शॉट नीचे ग्राउंड को हिट करेगा, अप ही जाने के चांस नहीं रहेंगे। अगर बॉल ऊपर आ रही है तो ऐसे ही आपकी एल्बो हाई चली जाएगी। एक और पॉइंट का आप जो ध्यान रखना है वो है आपके दोनों शोल्डर की वर्टिकल मूवमेंट शॉट की तरफ, और आप स्ट्रोक के साथ ही आपकी बॉडी का फॉरवर्ड पॉइज जो होगा वो स्ट्रोक के पीछे फोर्स भी देगा। कॉन्टैक्ट आपका बैक थाई के सामने होगा और फॉलो थ्रू में बैट का फेस शॉट के पीछे पीछे जाएगा चेक ड्राइव में, और फुल फॉलो थ्रू में भी शॉट के पीछे पीछे जाएगा और आपके फ्रंट शोल्डर के ऊपर फिनिश हो जाएगा। मैं आपको इस शॉट का डेमोन्स्ट्रेशन दे रहा हूं, मुझे ध्यान से आप देखिएगा।
ये था डेमोन्स्ट्रेशन backfoot के पंच का। इस शॉट में आपको जो दो तीन पॉइंट खास ध्यान रखने हैं वो है, एक, आपका हेड पूरा कंट्रोल में रहे, बॉल की लाइन के पीछे जाए। ये बॉल की लाइन के जब ऑफ साइड में जाएगा तो आप ऑफ बैलेंस हो जाओगे। ऐसे में आपके शॉट की डायरेक्शन जो आप चाहते हो वो नहीं आएगी। शॉट आपका बैट जो ऑन साइड में जाएगा या तो आपका कॉन्टैक्ट नहीं होगा, अगर कॉन्टैक्ट हुआ भी तो बॉल अपिश जा सकती है। इस पॉइंट को आपने नोट करना है। दूसरा पॉइंट है, देखिए पीछे आपके पास तकरीबन तकरीबन चार फुट का एरिया है बैटिंग क्रीज से लेके स्टंप्स तक। अगर आप इसका आधा भी यूज कर लेंगे, दो फुट भी यूज कर लेंगे, आप बॉल से दूर हो रहे हैं और आपके पास शॉट खेलने का टाइम पूरा मिल रहा है। और अगर आप ये एरिया यूज नहीं करेंगे तो जो लूज बॉल बन सकती है वो आप, आपके लिए लूज बॉल बनेगी नहीं। इसलिए आपको बैक एंड अक्रॉस आपके backfoot की मूवमेंट का ध्यान रखना है। जब आपकी मूवमेंट बैक एंड अक्रॉस बन रही है उस वक्त आपका हेड बॉल की लाइन के एग्जैक्ट पीछे होना चाहिए। जब ये बॉल की लाइन के पीछे होगा तो आपकी पोजीशन ऐसी बनेगी जहां पे आपकी आंखें एक लेवल में हैं, यहां से आप बॉल को अच्छा जज कर लेंगे और बॉल की लाइन को आप जज करके बॉल की मूवमेंट को भी जज करने की पोजीशन में बहुत अच्छा आ जाएंगे, क्योंकि इस शॉट के लिए जो बॉल की मूवमेंट है वो बहुत ज़रूरी है जज करना, उसी हिसाब से आपके स्ट्रोक की डायरेक्शन आने वाली है।
तीसरा जो मेन पॉइंट है वो है आपका बेस। इसमें बेस बहुत क्रूशल है। वो बेस बनेगा जब आपका back foot back and across move करके लैंड हो चुका है, वहां पे आपका body weight firmly back foot पे आना चाहिए। ये बेस आपको हेल्प करेगा आपके अपर बॉडी पार्ट को उस मूवमेंट में ले जाने के लिए जहां पे आपको शॉट के पीछे फोर्स मिलने वाली है। एक और पॉइंट बहुत ज़रूरी है, जब आप शॉट खेलें आपको ध्यान रखना है कि आपके दोनों हाथ रिस्ट के साथ बैट को बॉल की लाइन की तरफ थ्रो करें। जब ये दोनों हाथ बैट को बॉल की लाइन की तरफ थ्रो करेंगे तो यहां से पावर का ट्रांसफरेंस आपके शॉट के अंदर होने वाला है। इन बातों का आप ध्यान रखेंगे और आप रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे। ये सोच लेने भर से कि मैंने backfoot का शॉट देख लिया, सीख लिया और मैं इसमें परफेक्ट हो गया, ये आपकी बहुत भारी गलतफहमी है। टैलेंट का होना और उस टैलेंट को नर्चर करना दोनों अलग बातें हैं। टैलेंट नर्चर तभी होगा अगर आप किसी स्किल को, किसी शॉट को बार बार प्रैक्टिस करेंगे। इसके लिए आपको मैं एक आइडिया बहुत अच्छा दे रहा हूं। जिस बैट्समैन को ये प्रॉब्लम हो रही हो कि मेरे से बॉल की लेंथ जज नहीं हो पा रही या मैं ये डिसाइड ही नहीं कर पा रहा कि मैं शॉट backfoot पे जाऊं, फोर्सिंग शॉट या पंच खेलूं या ना खेलूं, उसके लिए आपको क्या करना है,
देखिए, आप अपने स्टांस पोजीशन में हैं, आप अपना कंफर्टेबल फ्रंट फुट बाहर निकालिए, बैट के हैंडल को टॉप से पकड़िए, टॉप हैंड से, और अपने सामने एक सेमी सर्कल लगा लीजिए यूं। ये देखो, ये जहां पे ये सेमी सर्कल की लाइन आएगी उसको आप चौक के साथ अच्छा विजिबल कर लें। जब आप स्टांस पोजीशन में हैं, जो बॉल इस सर्कल के पीछे लैंड कर रही है वो आपके लिए backfoot का पंच है, और जो इसके आगे लैंड कर रही है उस पे आपको backfoot का पंच नहीं खेलना है, ये आपको ध्यान रखना है।
मुझे उम्मीद है अगर आप इन सब पॉइंट्स का ध्यान रख के प्रैक्टिस करेंगे और backfoot के पंच को सीखने की कोशिश करेंगे तो आप कुछ हफ्तों, कुछ महीनों के अंदर इस शॉट में परफेक्शन ले सकते हैं। और अगर आपने इस शॉट में परफेक्शन ले लिया तो आप बॉलर के बहुत सारे प्लान्स को नेगोशिएट कर सकते हैं, न्यूट्रलाइज कर सकते हैं और बॉलर को मजबूर कर सकते हैं कि आपके अगेंस्ट वो अपने प्लान्स को बदले। Backfoot के पंच के ऊपर मेरी ये छोटी सी अटेम्प्ट आपको अच्छी लगेगी, इस उम्मीद के साथ मैं आप सब लोगों का शुक्रिया करता हुआ आप लोगों से इस वीडियो में विदा ले रहा हूं और अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए stay relax and God bless you all.